navratri में अष्टमी तिथि पर ऐसी कन्या का पूजन भूल से भी ना करे और कन्याओं को भूल से भी भोजन में ना खिलाए ये चीजें। नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, navratri का पर्व नव दुर्गा अर्थात नौ कन्याओं को समर्पित होता है। kanya pujan करने से हमारी समस्त पीड़ा दूर होती है, दुख दर्द दूर होते हैं, हर कष्ट दूर होते हैं, गृहक्लेश हमारे जीवन से हमेशा के लिए दूर हो जाते हैं। यहां तक कि पितृदोष, राहु दोष, मंगल दोष, काल सर्प दोष आदि मात्र kanya pujan करने से नष्ट हो जाते हैं और इन दोषों से पीड़ित व्यक्ति को राहत मिलती है, घर में खुशियां आती है। दोस्तों, आपको बता दें कि इस बार माता रानी हाथी की सवारी पर पृथ्वी लोक पर आ चुकी है। जब माता रानी हाथी पर सवार होकर आती है, तब धरती पर हरियाली छा जाती है। सृष्टि का नजारा अत्यंत सुंदर और मनमोहक होता है। दोस्तों, इस बार की navratri बहुत ही शुभ और मंगलकारी मानी जा रही है। इस बार शारदीय navratri 15 अक्टूबर दिन रविवार को शुरू होकर इसका समापन 23 अक्टूबर दिन सोमवार को होगा। ऐसे में 24 अक्टूबर दिन मंगलवार को ही दुर्गा विसर्जन होगा। दोस्तों, navratri की अष्टमी और नवमी तिथि पर kanya pujan का विधान है। इस बार महाअष्टमी तिथि 22 अक्टूबर दिन रविवार को है और नवमी तिथि 23 अक्टूबर दिन सोमवार को है। ऐसे में आप अष्टमी और नवमी को इन दोनों तिथियों में kanya pujan अवश्य ही करें। कन्याओं को भोजन अवश्य खिलाएं। शास्त्रों में नौ दिनों के navratri को बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना जाता है, पर वही आठ दिनों के navratri को अच्छा नहीं माना जाता। ऐसे में दस दिनों की navratri को बहुत ही शुभ माना गया है। शास्त्रों के अनुसार navratri के दिनों में kanya pujan करने से मां अभय वरदान प्रदान करती है। navratri में माता रानी का व्रत और पूजन किया जाता है, लेकिन navratri के दौरान सबसे ज्यादा महत्व होता है kanya pujan का। दोस्तों, छोटी कन्या बहुत ही निष्पाप और नाजुक होती है। kanya pujan के दिन वह सबसे अधिक पवित्र और श्रेष्ठ होती है। उसके अंदर साक्षात मां जगदम्बा का वास होता है। समस्त देवियां उनके अंदर समाहित हो जाती है। ऐसे में इस दिन कन्याओं की पूजा करने का विशेष महत्व होता है। कन्या चाहे छोटी हो या बड़ी हो, वह सदैव पूजनीय है, maa durga के समान मानी जाती है। दोस्तों, माना जाता है व्रत और उपवास से माता रानी इतना प्रसन्न नहीं होती है जितना कि kanya pujan से होती है। navratri में छोटी छोटी कन्याओं को माता रानी का स्वरूप माना जाता है। कन्याओं को भोग लगाया जाता है, उन्हें प्रसन्न किया जाता है और बदले में आशीर्वाद मांगा जाता है।
कन्याओं को प्रसन्न करने के लिए गिफ्ट आदि उपहार दिए जाते हैं। माना जाता है अगर कन्याओं को कोई भेंट दी जाए और वो उसे खुशी खुशी स्वीकार कर लें तो इसका मतलब है माता रानी ने वो भेंट स्वीकार कर ली है। जिन पर कन्याएं प्रसन्न होती है तो समझो उन्हें माता रानी का आशीर्वाद मिल गया और माता रानी की कृपा से उन्हें वरदान प्राप्त होता है। kanya pujan कोई मामूली पूजन नहीं होता। समस्त ब्रह्मांड में जो पूजा होती है उनसे बढ़कर kanya pujan को माना जाता है। दस बार गंगा स्नान करने से और सौ बार यज्ञ करने से तथा एक हजार बार तीर्थ यात्रा करने से जो पुण्य मिलता है वह मात्र एक बार kanya pujan करने से करोड़ों गुना भक्त को मिल जाता है। दोस्तों, इसीलिए कहा जाता है कि कन्याओं को सताना नहीं चाहिए, इससे महापाप लगता है। दोस्तों, navratri में दो साल से लेकर दस साल तक की कन्या का पूजन करना चाहिए, लेकिन एक साल की कन्या का पूजन नहीं करना चाहिए। देवी भागवत पुराण में कहा गया है, विधवा स्त्री की कन्या तथा कुंवारी स्त्री से उत्पन्न हुई कन्या का पूजन नहीं करना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति navratri में maa durga की पूजा करने में असमर्थ है तो वह केवल अष्टमी के दिन कन्या का पूजन करे, उसे संपूर्ण navratri का फल प्राप्त होता है। अष्टमी अथवा नवमी को कन्याओं के पैर धोकर भोजन कराना, उपहार आदि देना श्रेष्ठ माना जाता है। ऐसा मौका कभी हाथों से नहीं जाने देना चाहिए। तो दोस्तों, जानते हैं कन्या का पूजन कैसे करें? दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले कमेंट में जय मां वैष्णो देवी जरूर लिख देना और इस वीडियो को परिवार के साथ शेयर कर देना। दोस्तों, सबसे पहले तो आप अष्टमी के दिन आपके घर के आसपास की सभी छोटी कन्याओं को प्रेम और आदर के साथ आमंत्रण दें। जब वे आपके घर आए तब दूध और पानी से उनके पैरों को धोना चाहिए। खासकर यह कार्य पुरुषों को करना चाहिए। कन्याओं के हाथ पैर धोकर उन्हें प्रणाम करना चाहिए। फिर उसके बाद कन्याओं को किसी साफ जगह पर जमीन पर कपड़ा बिछाकर बीठा देना चाहिए। उनके माथे पर अक्षत फूल और कुमकुम लगाना चाहिए। फिर उसके बाद भोजन ग्रहण करवाना चाहिए। लेकिन हमेशा याद रहे, कन्याओं की थाली में तीन पूरियां कभी ना रखें, इसे शुभ नहीं, गौर अशुभ माना जाता है। तीन पूरियां तथा तीन रोटियां मरने वाले व्यक्ति के लिए निकाली जाती है। ऐसे में कन्याओं को उनकी थाली में तीन पूरी कभी ना दे, लेकिन एक एक करके पूरियां दे सकते हैं। इससे तीन संख्या बढ़ जाती है और दोष भी नहीं लगता। दोस्तों, कन्याओं को खाना खिलाने के बाद अंत में कन्याओं के सर पर लाल चुनरी चढ़ानी चाहिए। कन्याओं को भोजन में आपको खीर, पूरी, हलवा, चना तथा आलू की सब्जी, छोले की सब्जी खिलानी चाहिए। पनीर आदि भी खिलाया जा सकता है। वैसे माता रानी का प्रिय भोजन खीर, हलवा, पूरी, छोले आदि है, लेकिन भूल से भी लहसुन और प्याज का इस्तेमाल कभी ना करें, अन्यथा अनर्थ हो जाएगा।
अक्सर कई लोग कन्याओं को कुरकुरे का पैकेट, चिप्स का पैकेट देते हैं, जो कि गौर अनर्थ माना जाता है, क्योंकि इसमें लहसुन प्याज का इस्तेमाल होता है, जिसके कारण आपका व्रत खंडित हो सकता है, maa durga क्रोधित हो सकती है। जहां आपने नौ दिनों तक लहसुन प्याज का परहेज किया, लेकिन आपकी एक गलती पूरे व्रत को खंडित कर सकती है। दोस्तों, कई लोग kanya pujan में खाना घर पर नहीं बनाते हैं और मार्केट से लाकर ही खिलाते हैं तथा दही जलेबी खिलाते हैं, जो कि शुभ नहीं माना जाता है। दोस्तों, ऐसा खाना वो लोग खिलाते हैं जिनके घर में मान लीजिए कोई दुर्घटना आदि हो गई है या घर में कोई बीमार है या कोई मुसीबत है, तब वो ऐसा करते हैं। लेकिन अगर आप स्वस्थ हैं, आपको कोई पीड़ा नहीं है, तो ऐसा भूलकर भी नहीं करना चाहिए। माता रानी दही जलेबी नहीं, आपके हाथों का बना भोजन खाना चाहती है, आपका प्यार चाहती है। फिर चाहे आप घर में एक ही पूरी क्यों ना बनाएं, आप स्वयं ही अपने हाथों से माता रानी को भोजन खिलाएं। हमेशा याद रखें, कन्याओं को प्लास्टिक के बने बर्तन में खाना नहीं खिलाना चाहिए। ऐसे बर्तन पूजा पाठ के लिए शुभ नहीं अशुभ होते हैं, क्योंकि प्लास्टिक के ज्यादातर बर्तन जो होते हैं जानवरों की हड्डियों द्वारा बनाए जाते हैं। इसीलिए ऐसा पाप मत करना। कन्याओं को हमेशा स्टील के बर्तन में या पत्तों से बने बर्तनों में ही भोजन कराना चाहिए। अगर पेड़ के पत्ते में भोजन कराते हैं तो माता अभय वरदान प्रदान करती है। दोस्तों, एक और बात हम आपको बताने वाले हैं कि navratri के समाप्त होने के बाद यदि बीच में kanya pujan में शुक्रवार का दिन पड़ जाए तो कन्याओं को कोई भी खट्टी चीज नहीं खिलाना चाहिए, क्योंकि शुक्रवार का दिन माता संतोषी को समर्पित होता है और माता संतोषी navratri के दिनों में सक्रिय अवस्था में होती है। भोजन कराने के बाद कन्याओं की थाली में एक लौंग जरूर रखना चाहिए, क्योंकि लौंग देवी दुर्गा मां को बहुत प्रिय है। लौंग माता का प्रतीक होती है। लौंग में नवदुर्गा का वास होता है। इसीलिए कन्याओं की थाली में चुपचाप एक लौंग जरूर रख दें, आपका भाग्य चमक जाएगा। माता लक्ष्मी आपके जीवन में धन की कोई भी कमी नहीं होने देंगी। दोस्तों, आपको बता दें, कन्याओं को उपहार में क्या दें। कन्याओं को खुश करने के लिए उनकी थाली में दक्षिणा डालें, ताकि आपके घर में संपन्नता बनी रहे तथा धन की कोई भी कमी ना हो। कन्या जब आपके घर से खुशी खुशी धन लेकर जाती है तो वह भी आपको खुशी खुशी कई गुना आपको धन प्रदान करती है। इस समय कंजूसी मत करना, उन्हें धन अवश्य देना, कोई सुंदर गिफ्ट भी दे सकते हैं। शास्त्रों में बताया जाता है कि कन्या जितना खुश होती है, माता रानी उतना ही धन आपको प्रदान करती है। ऐसे में आप कन्याओं को चॉकलेट बॉक्स दे सकते हैं तथा सुंदर कपड़े दे सकते हैं। याद रहे, काले कपड़े ना दे और स्टील के बर्तन भी गिफ्ट के तौर पर दे सकते हैं। याद रहे कि कन्याओं को लोहे का कोई भी सामान नहीं देना चाहिए, नहीं तो राहु केतु का प्रभाव आपके जीवन में प्रवेश कर जाएगा। राहु दोष आपको लग जाएगा, आप बर्बाद भी हो सकते हैं। दोस्तों, जब कन्या अपने घर के लिए प्रस्थान करें तो उनके चरण जरूर छू लें और अपनी मनोकामना मन ही मन कहे।
माता रानी वह मनोकामना निश्चित ही पूर्ण करती है।